Hi guys, welcome to my channel once again So friends, जैसा कि आप सभी जानते हैं Indian market में OPPO Company की F-Series बहुत ही ज्यादा popular है क्योंग दोस्तो OPPO Company की F-Series के अंदर आपको बहुत ही जबरदस्त और बढ़िया smart phone देखने को मिलते हैं लेकिन दोस्तो अब पिछले कुछ दिनों से आपको OPPO Company की F-Series का कोई भी smart phone देखने को नहीं मिला है दोस्तो इस साल January के अंदर OPPO Company ने अपने OPPO F-15 smart phone को launch किया था और उसके बाद में दोस्तो अभी तक आपको market के अंदर और कोई भी OPPO F-Series का smart phone देखने को नहीं मिलता है लेकिन दोस्तो अब OPPO Company अपनी F-Series को आगे बढ़ाते हुए अपने नए smart phone OPPO F-70 को लेकर आ रही है तो दोस्तो यदि आप भी OPPO Company के फैन हैं तो दोस्तो आप इस वीडियो को पूरा और लाश्ट तक जरूर देखें और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शिर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए दोस्तो वीडियो शरूर करते हैं दोस्तो वैसे तो इस smart phone की अभी तक ज़्यादा जानकारे सामने नहीं आई है लेकिन दोस्तो कुछ लिक्स डिटेल के मतावे कि यह smart phone आपको जल्द ही market में देखने को मिल जाएगा और इस smart phone के दिर भी आपको company बड़े और चे features देने वाली है और यह smart phone Oppo F15 smartphone का upgraded version smartphone होगा और इसके साथ दोस्तो कुछ ऐसी लिक्स डिटेल भी सामने ही है कि यह company का 5G smartphone हो सकता है तो दोस्तो अगर इस smart phone की specification की बात की जाए तो दोस्तो इस smart phone के दिर आपको company 6.5 इंच की full HD Super AMOLED डिस्पले देने वारी है जो की एक जरसी गुना 2400 पिक्सल के resolution ही साथ होगी और इसका aspect ratio 20.9 होगा और इसके back और front panel के पर आपको Gorilla Glass 5 का protection देखने को मिल जाएगा लेकिन दोस्तो इस smart phone के इंद आपको 5.69 डिस्पले देखने को मिलेगी या waterproof नोज डिस्पले देखने को मिलेगी इसके बारे हम जान का नहीं मिली है लेकिन दोस्तो आज के समय के trend को देखते हूई इस smart phone के इंद आपको सायथ company 5.6 नोज डिस्पले ही दे सकती है और इसके साथ इसके अंदर आपको in display fingerpin scanner भी देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो डिस्पले के मामनी में स्मार्टफून आपके लिए बड़ी है रहने वाला है इसके अंदर आपको full size की बड़ी डिस्पले देखने को मिल जाएगी पिक्सल पांच में पिक्सल और दो में पिक्सल का rear camera और 32 में पिक्सल का front cell भी camera देखने को मिलेगा तो दोस्तो ओपो कमपनी की F-series के camera के अंदर आपको बहुत जादा upgrade देखने को मिलेगा क्योंकि अब की बार company बहुती जबरदस्त camera setup देने वाली है तो दोस्तो camera के मामली में आपके लिए बढ़िया रहेगा और अगर दोस्तो बात की जाए इस smartphone के प्रोसेजर के बारे में तो दोस्तो अगर इस smartphone कमपनी 5G वेरिट में लोंज करती है तो दोस्तो इस smartphone दे आपको साइद Mediatek Dimensity 720 SoC का चिपसेट दे सकती है और यह Mobile Android 10 Operating System के पर लोंज किया जाएगा जो की Color OS 7.1 के उबर काम करेगा तो दोस्तो इस smartphone के लिए आपको साइद अब की बार भी Mediatek का ही चिपसेट देखनी को मिलेगा जो की Mediatek का लेटेस 5G चिपसेट है बाकि दोस्तो आप इस smartphone के अंदर कुन सा चिपसेट देखना पसंद करेंगे हमें नीचे comment box में comment करके बता भी सकते हैं लेकिन दोस्तो मुझे लगता है अब की बार भी साइद इस smartphone के अंदर आपको Mediatek का ही चिपसेट देखनी को मिलेगा और दोस्तो अगर बात की जाए इस smartphone के variants के बारे में तो दोस्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं Oppo company अपने ज्यादा तर smartphone को सिर्फ एक ही variant में launch करती है तो दोस्तो इस smartphone को भी company market में साइद 8GB RAM के साथ launch करेगी जिसके साथ आपको 108GB का internal storage देखने को मिलेगा और इसके अंदर आपको microSD card का भी slot मिल जाएगा तो दोस्तो मार्केटिमें स्मार्टफून का आपको एक ही variant देखने को मिल सकता है और दोस्तो अगर बात की जाए इस smartphone की battery की तो दोस्तो इस smartphone की battery के अंदर भी आपको अबकी बार साइद upgrade देखने को मिलेगा क्योंको दोस्तो इस smartphone के अंदर आपको साइद company 30W के fast charging support वाली 4500Ah की बड़ी और ची powerful battery देखने को मिल जाएगा तो दोस्तो यह थी इस smartphone की अब तक कुछ सामने आई links, details इस smartphone के प्राइज और इसकी launching date आदी के बारे में दोस्तो अगर बात की जाए इस smartphone की launching date की तो दोस्तो वैसे तो इस smartphone की launching date के बारे में ज्यादा जानकारी सामने नई आई है लेकिन दोस्तो लिक्स, details के मताविक यह smartphone आपको अगले महीने की शुरुआत के अंदर market में देखने को मिल जाएगा और दोस्तो अगर इसके price की बात की जाए तो दोस्तो यह थी smartphone को company 5G variant में लोंज करती है तो दोस्तो यह smartphone आपको market में 27-30,000 रपी के असपास देखने को मिल सकता है बागी दोस्तो आपको अब की बार OPPO F70 smartphone के अंदर features बढ़िया देखने को मिलेंगे इसमें कोई दोराए नहीं है तो दोस्तो आपको यह smartphone कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं और यह देख पूरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शिर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूरें